Hello friend, welcome back to my video. आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार स्पेशल प्रश्नों करेंगे, ठीक है, उसी सीरीज को कंटिन्यू कर रहे हैं। और आज के सीरीज में हम लोग baudh dharm को ख़त्म करेंगे, मतलब baudh dharm के पेपर को ख़त्म करेंगे। baudh dharm से जुड़े हुए जितने भी प्रश्न हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, वो सारे कवर हो चुके हैं। तो आज ये baudh dharm सीरीज का आखिरी वीडियो है, ठीक है। तो चलिए वीडियो में आगे की तरफ बढ़ते हैं, पहले प्रश्न की तरफ। आज का पहला प्रश्न है, निम्न में से किस साहित्य को लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है? ठीक है, याद रखिएगा लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है महात्मा बुद्ध को, सॉरी गौतम बुद्ध को, ठीक है। पर किस साहित्य की बात हो रही है, किस साहित्य को कहा जाता है लाइट ऑफ एशिया? ऑप्शन है ललित विस्तार, अकूतो माया, मिलिंद पन्हो या दीर्घ निकाय। ठीक है, सही जवाब की बात की जाए तो इसका सही जवाब होगा option number A Lalit Vistar. ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन है, विभाषा सूत्र किस संप्रदाय से संबंधित साहित्य है? ऑप्शन है जैन, बौद्ध, शैव या वैष्णव। तो याद रखिएगा जो विभाषा सूत्र है यह baudh dharm से संबंधित साहित्य है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, विभाषा सूत्र के लेखक कौन है? ऑप्शन है वसुमित्र, अश्वघोष, नागसेन या सारिपुत्र। तो विभाषा सूत्र के लेखक की बात होगी तो यह है वसुमित्र, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, निम्न में से किस साहित्य का संबंध चतुर्थ बौद्ध संगति से है? ऑप्शन है ललित विस्तार, मिलिंद पन्हो, अकूतो माया या विभाषा सूत्र। तो बात की जा रही है किस साहित्य का संबंध चतुर्थ बौद्ध संगति से है, तो चतुर्थ बौद्ध संगति से संबंधित साहित्य है विभाषा सूत्र, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, सौंदरानंद ग्रंथ का संबंध किस संप्रदाय से है? ऑप्शन है जैन, आजीवक, बौद्ध या सिख। बात की जा रही सौंदरानंद ग्रंथ का, तो इसका संबंध है baudh dharm से, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा सही। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है, सौंदरानंद ग्रंथ के लेखक कौन है? इसका ऑप्शन है वसुमित्र, अश्वघोष, नागसेन या उपाली। सही जवाब होगा इसका सौंदरानंद ग्रंथ के लेखक की बात हो रही है तो इसके लेखक है अश्वघोष, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है, निम्न में से किस साहित्य में गौतम बुद्ध के सौतेले भाई के baudh dharm अपनाने की या ग्रहण करने का वर्णन मिलता है? ऑप्शन है ललित विस्तार, विभाषा सूत्र, सौंदरानंद या कुतोमाया। ठीक है, तो ये जो वर्णन मिलता है सौतेले भाई, बुद्ध के सौतेले भाई के baudh dharm ग्रहण करने के बाद, ये मिलता है सौंदरानंद नाम के ग्रंथ में। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध चरित्र के लेखक कौन है? ऑप्शन है अश्वघोष, वसुमित्र, उपाली या सारिपुत्र। बात की जा रही बुद्ध चरित्र के लेखक के, तो यह है अश्वघोष। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। अगला सवाल है, निम्न में से किसे बौद्ध धर्म का महाकाव्य कहा जाता है? ऑप्शन है ललित विस्तार, अकूतो माया, बुद्ध चरित्र या सौंदरानंद। तो बौद्ध धर्म के महाकाव्य की बात हो रही है तो यह है बुद्ध चरित्र। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा यहाँ से। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। अगला सवाल है, दीपवंश किस धर्म से संबंधित ग्रंथ है या साहित्य है? ऑप्शन है बौद्ध, जैन, आजीवक या शैव। तो दीपवंश जो है ये बौद्ध धर्म से संबंधित एक ग्रंथ है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, निम्न में से कौन श्रीलंका का बौद्ध साहित्य का इतिहास है? ऑप्शन है ललित विस्तार, अकूतो माया, बुद्ध चरित्र या दीपवंश। ठीक है, तो श्रीलंका के बौद्ध साहित्य के इतिहास की बात हो रही है तो यह है दीपवंश। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, महावंश महावंश किस संप्रदाय से संबंधित ग्रंथ है? ऑप्शन है जैन, आजीवक, बौद्ध या शैव। तो जो महावंश है ये संबंधित है बौद्ध धर्म से, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, महावंश के लेखक कौन है? ऑप्शन है वसुमित्र, भंदंत महानामा, अश्वघोष या उपाली। तो महावंश के लेखक की बात हो रही है, तो महावंश के लेखक है भंदंत महानामा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, निम्न में से किस ग्रंथ से उज्जैन के वायसराय संबंधित जानकारी मिलती है? ऑप्शन है महावंश, दीपवंश, ललित विस्तार, मिलिंद पन्हू। तो सही जवाब होगा उज्जैन के वायसराय की बात हो रही है तो इसकी जानकारी मिलती है महावंश नामक साहित्य से या ग्रंथ से। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं, तृतीय बौद्ध संगति की जानकारी किस ग्रंथ से मिलती है? ऑप्शन है बुद्ध चरित्र, ललित विस्तार, अकूतो माया, महावंश। तो तृतीय बौद्ध संगति की जो जानकारी मिलती है ये मिलती है महावंश नाम के ग्रंथ से। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, ग्रंथ वंशनथ पाकासिनी नामक टीका किस साहित्य पर लिखी गई है? ऑप्शन है दीपवंश, महावंश, ललित विस्तार, अकूतो माया। तो जो ये टीका है ग्रंथ वंश नथ प्रकाशनी, ये लिखा गया है महावंश नामक साहित्य के नाम पर। ठीक है, ये एक टीका है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, दिव्यावदान किस धर्म से संबंधित ग्रंथ है? ऑप्शन है आजीवक, शैव, बौद्ध या जैन। तो दिव्यावदान जो है यह बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथ है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही होगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, निम्न में से कौन बौद्ध ग्रंथ नेपाली साहित्य है? ठीक है, नेपाली साहित्य की बात हो रही है। ऑप्शन है दीपवंश, महावंश, अकूतो माया या दिव्यावदान। तो नेपाली साहित्य की बात हो रही है तो जो बौद्ध ग्रंथ नेपाली साहित्य है वो है दिव्यवदान। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, दिव्यावदान के कितने भाग हैं? ऑप्शन है दो, तीन, चार या पाँच। तो दिव्यावदान के भाग हैं कुल दो। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, दिव्यावदान का भाग निम्न में से कौन है? ऑप्शन है बुद्धावदान, अशोकावदान, कुनालावदान या बी और सी दोनों। सही जवाब होगा अशोकावदान और कुनालावदान, यानी कि बी और सी, ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, गौतम बुद्ध की मूल शिक्षा एवं उपदेश में विश्वास रखने वाले करने वाले बौद्ध भिक्षु क्या कहलाते हैं? ऑप्शन है अस्थावीर, जंगम, होटवार या सुत। सही जवाब होगा अस्थावीर, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला सवाल है, परिवर्तन चाहने वाले बौद्ध भिक्षुओं को क्या कहा गया था? ऑप्शन है थेरवादी, अस्थावीर, महासंघिक या जंगम। देखिए, बौद्ध धर्म जब बटा था तो उसमें कुछ बौद्ध अनुयायी ऐसे थे जो कि परिवर्तन चाहते थे। ठीक है, परिवर्तन चाहते थे, उनको कहा गया था महासंघिक। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, महासंघिक। ऑप्शन ऊपर नीचे हो गया है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अस्थावीर संप्रदाय का प्रवर्तक कौन था? ऑप्शन है नागसेन, वसुमित्र, महाकच्चायान या फिर उपाली। सही जवाब होगा महाकच्चायान। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, महासंघिक संप्रदाय का प्रवर्तक कौन था? तो ये है ऑप्शन है वसुबंधु, महाकश्यप, सर्वकामी या आनंद। सही जवाब होगा इसका महाकश्यप, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, भारत में स्थविर संप्रदाय की समाप्ति पर किस संप्रदाय का विकास हुआ था? ऑप्शन है श्रावस्तीवाद, गयावाद, अशोकवाद या कुणालवाद। सही जवाब होगा श्रावस्तीवाद, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला सवाल है, हीनयान मूलतः खाली स्थान का संघ था, किसका संघ था? महासंघिक का, विहारवाद का, अस्थावीर का या ए और बी दोनों का? तो याद रखिएगा हीनयान जो था, सॉरी हीनयान जो था वो मूलतः, ठीक है, अस्थविर का संघ था। ठीक है, अस्थविर लोगों का। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, महावीर महायान किसका संघ था? ऑप्शन है महासंघिक, उपासकवाद, थेरवाद या रोचकवाद। तो महायान जो था वो महासंघिक लोगों का संघ था। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, निम्न में से किसमें हीनयान विश्वास करते हैं? किसमें विश्वास करते हैं? ऑप्शन है चार आर्य सत्य, अष्टांगिक मार्ग, दस सील या एबीसी तीनों। तो हीनयान जो है ये विश्वास करते हैं इन तीनों में, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, हीनयान संप्रदाय का आदर्श क्या है? ऑप्शन है अरहत, ब्रह्मत, आनंद या औरस। तो हीनयान संप्रदाय का आदर्श की बात की जा रही है तो यह है अरहत, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, हीनयान के अनुसार बुद्ध मानव थे और खाली स्थान का विरोध करते थे। किसका विरोध करते थे? ऑप्शन है मूर्ति पूजा, शिक्षा, अवतारवाद, जादू टोना। तो हीनयान के अनुसार बुद्ध मानव थे और मूर्ति पूजा का विरोध करते थे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, अरहत वह है जो केवल अपने खाली स्थान प्राप्ति के लिए प्रयत्न करता है। किसकी प्राप्ति के लिए प्रयत्न करता है? ऑप्शन है कैवल्य, समाधि, संलेखना या निर्वाण। सही जवाब होगा इसका निर्वाण, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, खाली स्थान में ही बुद्ध को देवता माना गया है और मूर्ति पूजा प्रारंभ हुई। ऑप्शन है हीनयान में माना गया बुद्ध को देवता, महायान में, कर्मयान में या योगयान में। देखिए बौद्ध धर्म जो था शुरू में वो मूर्ति पूजा के विरोध में था, ठीक है, पर बाद में जब बट गया तो उसमें से एक पार्ट में मूर्ति पूजा शुरू हो गई थी। तो किस पार्ट में शुरू हुई थी? हीनयान में शुरू हुई थी, महायान में, कर्मयान में या योगयान में? तो इसका सही जवाब होगा महायान में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, महायान संप्रदाय के साहित्य की भाषा क्या थी? ऑप्शन है पाली, मगधी, प्राकृत, संस्कृत। तो महायान संप्रदाय के साहित्य की भाषा की बात की जा रही है तो साहित्यिक भाषा थी जो महायान संप्रदाय की, वो थी संस्कृत। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, किस संप्रदाय में बुद्ध को बोधिसत्व कहा गया था? बोधिसत्व किसमें कहा गया था? ऑप्शन है हीनयान, महायान, वज्रयान या कर्मयान। सही जवाब होगा महायान, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है, बुद्ध ने खाली स्थान में अपने पांच शिष्यों के शिष्यों के सहयोग से बौद्ध संघ की स्थापना की थी। कहाँ पर स्थापना की थी बौद्ध संघ की? ऑप्शन है बोधगया, सतना, वैशाली या सारनाथ।
सही जवाब होगा सारनाथ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, बौद्ध संघ खाली स्थान प्रणाली पर आधारित था। किस प्रणाली पर आधारित आधारित था? ऑप्शन है राजतांत्रिक, जनतांत्रिक, तानाशाह या अवतारवाद। तो बौद्ध संघ जो था यह आधारित था जनतांत्रिक प्रणाली पर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, बौद्ध संघ में प्रवेश करने हेतु किसी भी व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितने वर्ष अनिवार्य थी? कितने वर्ष की चाहिए थी? पंद्रह, सोलह, सत्रह या अठारह? तो बौद्ध संघ में प्रवेश के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु जो थी वो पंद्रह साल निर्धारित की गई थी। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड। हम लोगों ने आज बौद्ध धर्म से जुड़े सभी प्रश्नों को कर लिया है। मैं इसका एक प्लेलिस्ट बना दूंगा ताकि आपको लिए रिवीजन करना इसको ईजी हो जाए। ठीक है, तो बौद्ध धर्म का चैप्टर आज खत्म हो गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हम लोग जैन धर्म के साथ शुरुआत करेंगे अगला वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी टाइप के और भी वीडियो के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखिएगा and finally thanks for watching.